वेलकम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी देख रहे हैं साइंस की, और सबसे पहले हम physics के टॉपिक को कवर कर रहे हैं। तो उसी में जो हमारा सेकंड चैप्टर है force and law of motion, उसमें हमने पहली वीडियो में फर्स्ट law of motion तक समझा था। आज की क्लास में हम उसी को कंटिन्यू करेंगे और चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम सेकेंड और third law of motion देखेंगे। साथ में हम conservation of momentum, संवेग संरक्षण भी समझेंगे, और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके न्यूमेरिक देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं न्यूटन का second law of motion, जिसे हम गति का दूसरा नियम भी बोलते हैं। देखिए, फर्स्ट नियम तक हमने पढ़ा और फर्स्ट लॉ में हमने ये देखा था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहेगा, अगर वो यूनिफॉर्म मोशन से चल रहा है तो वो यूनिफॉर्म मोशन से ही चलता रहेगा जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल Force, बाह्य बल जो है वो कार्य नहीं करेगा। अब देखिए, अगर कोई बाह्य बल, असंतुलित बाह्य बल, अनबैलेंस्ड Force अगर कोई कार्य करना शुरू कर दे किसी ऑब्जेक्ट पर, तो सीधी सी बात है उसके वेग में जो है वो परिवर्तन होगा, वहाँ पर उसकी जो वेलोसिटी है वो चेंज होगी। इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट है ना वो एसिलरेशन में आ जाएगा, वहाँ पर ऑब्जेक्ट के अंदर क्या आ जाएगा, एसिलरेशन आ जाएगा। किसकी वजह से आ रहा है ये? एक्सटर्नल जो Force है उसकी वजह से आ रहा है। तो ये जो एक्सटर्नल Force है ना, जिसकी वजह से वस्तु जो है एसिलरेट कर रही है, एक ऑब्जेक्ट के अंदर एसिलरेशन आ रहा है, वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, तो वही हमें पढ़ना है। अब हमें देखना है कि वस्तु का जो त्वरण है वो किस तरह से जो बल उस पर लग रहा है उस पर निर्भर करता है, और ये जो बल है, ये जो एक्सटर्नल Force उस पर लग रही है जिसकी वजह से ऑब्जेक्ट मोशन में आ रहा है, एसिलरेशन उसका बढ़ रहा है, वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, तो ये जो बल है ना, कितना बल हमें लगाना पड़ रहा है, उसको हम कैसे मापेंगे, कैसे हम उसको मेज़र करेंगे, वही हमें यहाँ पर समझना है। Now we will see how the acceleration of an object depend on the force. कितनी Force जब लगा रहे हैं जिससे ऑब्जेक्ट एसिलरेट कर रहा है, तो वो कितनी Force हमें लगानी पड़ रही है, उसको हम कैसे मेज़र करेंगे उस Force को, और कैसे उस Force की वजह से वेलोसिटी चेंज कर रही है, तो कैसे उस Force की वजह से वो ऑब्जेक्ट के अंदर जो एसिलरेशन आ रहा है वो डिपेंड कर रहा है उस पर, Force पर, वो हमें यहाँ पर देखना है। अब देखिए, Force जो है डिपेंड करेगा मास पर भी और साथ में उसके एसिलरेशन, या मैं बात करूँ जिसकी वजह से वेलोसिटी में चेंज आएगा। अब कैसे? अब देखिए, Force अगर मेरे पास कोई भारी बक्सा रखा है, उसको मुझे अगर खिसकाना है तो मुझे ज़्यादा Force लगानी पड़ेगी, तो वहाँ पर जो मेरा Force जिसका मैग्नीट्यूड निकल कर आएगा, परिमाण निकल कर आएगा, वो ज़्यादा न्यूटन में होगा, जैसे टेन न्यूटन, क्योंकि मास ज़्यादा है। और अगर मास कम होगा तो Force भी मुझे कम लगानी होगी। और इसका सीधा सा उदाहरण हमें देखने को मिलता है, जो टेबल टेनिस का प्लेयर होता है ना, जब वो गेंद को मारता है ना, वो गेंद छोटी होती है, उसका जो मास है ना, जो उसकी द्रव्यमान है वो वहाँ पर कम होता है, जिसकी वजह से उसे कम Force लगाना पड़ता है और उससे अगर वो आपके शरीर पर आकर कहीं लगती भी है ना तो उससे चोट आपको कम लगेगी, क्योंकि Force कम लगी है तो उसका इफ़ेक्ट आपके ऊपर भी कम होगा। लेकिन अगर अभी कोई बल्लेबाज है, उसको गेंद को मारना है तो वहाँ पर जो गेंद होगी ना, जो बॉल होगी, वो ज़्यादा बड़ी होगी, वहाँ पर उसका मास क्या है, उसका द्रव्यमान क्या है, वो ज़्यादा है, तो वहाँ पर उसको ज़्यादा एक्सटर्नल Force लगानी पड़ रही है और उसका इफ़ेक्ट भी हमें ज़्यादा देखने को मिलता है। अगर टेबल टेनिस की बॉल हमारे लगे तो वो ज़्यादा हमारे चोट नहीं पहुँचाएगी एज़ कंपेयर टू अगर क्रिकेट का प्लेयर बॉल को मारेगा तो क्योंकि उसने Force ज़्यादा लगाया है, जिसकी वजह से उसका इफ़ेक्ट हमारे ऊपर भी ज़्यादा दिखता है। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हुई कि जो Force है ना, वो जो जो वस्तु एसिलरेट कर रही है या उसकी वेलोसिटी में चेंज आ रहा है तो वो डिपेंड कर रही है किस पर, मास पर डिपेंड कर रही है। मास भी यहाँ मैटर करेगा, द्रव्यमान भी यहाँ मैटर करेगा। अब द्रव्यमान के साथ साथ यहाँ पर क्या मैटर करेगा, जितनी ज़्यादा वेलोसिटी होगी वो कैसे अटेन होगी, वो होगी ज़्यादा Force की वजह से। देखिए सड़क के किनारे अगर कोई ट्रक खड़ा है तो उससे व्यक्ति घायल नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो मोशन में, गति में आ जाता है तो जो व्यक्ति है ना वो घायल हो जाएगा। इसका मतलब एसिलरेशन वहाँ पर आ गया, वेलोसिटी वहाँ पर आ गई, चेंज हो गया, जिसकी वजह से वहाँ पर Force लगी है। तो Force की वजह से ही क्या हो रहा है, वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, वेग में परिवर्तन आ रहा है। और जितनी ज़्यादा मैं Force लगाऊँगी उतनी ही ज़्यादा वेलोसिटी हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही देखिए अगर मैं देखूँ छोटा द्रव्यमान वाली जो बुलेट होती है, बंदूक की गोली होती है, अगर उसको तीव्र वेग से, फास्ट वेलोसिटी से छोड़ा जाए तो उससे व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा Force है, ज़्यादा Force है तो ज़्यादा इफेक्ट देखने को हमें मिलेगा। और वो क्या क्यों मिल रहा है, क्योंकि हमारी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा हो गई है। अब इससे हमें ये पता चलता है कि जो हमें वस्तु के अंदर ना प्रभाव देखने को मिल रहा है कि पहले वो हमारी कम लग रही है, उसके बाद ज़्यादा लग रही है, वेग बहुत ज़्यादा है, भले ही मास जो है वहाँ पर द्रव्यमान अगर कम है फिर भी अगर वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है तो उसका इफेक्ट हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो हमें इफेक्ट देखने को मिला ऑब्जेक्ट के अंदर, वो किस पर डिपेंड कर रहा है, वो मास और वेलोसिटी पर डिपेंड कर रहा है। और ये जो मास और वेलोसिटी है ना, ये किसकी वजह से, ये जो इफेक्ट हमें देखने को मिला है ना, ये तो डिपेंड करता है कि इस पर मास और वेलोसिटी से। ये बात यहाँ पर क्लियर हुई, जितना ज़्यादा मास होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, Force लग रही है, जिसकी वजह से इफेक्ट ज़्यादा आ रहा है। और जितनी ज़्यादा वेलोसिटी हमें किसी ऑब्जेक्ट के अंदर लानी है तो उतना ही ज़्यादा Force हमें उसमें क्या हो रहा है, लगाना पड़ रहा है। देखिए वस्तु को जब त्वरित किया जाता है, जब उसको एसिलरेट किया जाता है, उसकी वेलोसिटी में चेंज किया जाता है, पहले ज़ीरो, दो, चार, छः, आठ, तो ये यूनिफॉर्म एसिलरेशन है, तो ये त्वरित हो गई है वस्तु, ठीक है। तो हमें क्या होगा, तो अधिक वेग प्राप्त करने के लिए हमें अधिक बल की आवश्यकता होगी, जैसा कि बुलेट में हो रहा है। यहाँ पर हमें अधिक वेग प्राप्त करना पड़ रहा है, उसका एसिलरेशन बढ़ता ही चला जा रहा है, जिससे उसके वेग में जो है काफ़ी हाई जो वेग है, जो उसका वेलोसिटी है वो काफ़ी हाई हो गई है, बहुत ही फास्ट हो गई है। और वो क्यों हो रही है? क्योंकि वहाँ पर हमें जो बल है ना वो भी हम ज़्यादा लगा रहे हैं। तो याद रखिए, अगर किसी ऑब्जेक्ट में हमें ज़्यादा वेलोसिटी चाहिए होती है तो वहाँ पर हमें ज़्यादा Force चाहिए होगी। When an object is accelerated, more force is required to obtain greater velocity. जितनी ज़्यादा वेग मुझे चाहिए उतनी ही ज़्यादा वेलोसिटी मुझे वहाँ पर देनी होगी। तो अब मुझे क्लियर पता चल गया, ये जो एसिलरेशन हो रहा है, ये जो वेलोसिटी वस्तु में आ रही है, किसकी वजह से आ रही है? Force की वजह से आ रही है। और ये Force, इसको हम मेज़र किसकी वजह से कर पा रहे हैं? मास की वजह से। जितना ज़्यादा मास उतनी ज़्यादा Force. और ये एसिलरेशन से भी मेज़र कर पा रहे हैं, जितना ज़्यादा एसिलरेशन, जितनी ज़्यादा वेलोसिटी है अगर ऑब्जेक्ट के अंदर, इसका मतलब उतना ही ज़्यादा मास उसके, सॉरी, उतना ही ज़्यादा Force जो है, बल जो है उस ऑब्जेक्ट के अंदर है, जिसकी वजह से उसकी वेलोसिटी जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अब अगर आपसे पूछा जाए कि मैं Force को मेज़र करूँ तो मैं बता सकती हूँ वो क्या होगा, मास इनटू एसिलरेशन होगा। अब देखिए, ये जो मास और एसिलरेशन की वजह से ना ये जो वेग में परिवर्तन आ रहा है, ये जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है कि जिस समय बुलेट को फायर करा गया उसकी वेलोसिटी ज़ीरो है, अब उसके अंदर एसिलरेशन आ गया, दो हुई, चार हुई, छः हुई, आठ हुई, तो ये एसिलरेशन हो गया। एसिलरेशन की वजह से उसमें कुछ एक फाइनल वेलोसिटी आ गई जिसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है। तो ये जो वेग में परिवर्तन आ रहा है, जैसे ज़ीरो से बहुत ज़्यादा वेलोसिटी उसने अटेन कर ली, वेग जो है वो बहुत ज़्यादा अटेन कर लिया, तो ये जो चेंज है ना वेलोसिटी में, यही आपका क्या कहलाता है, मोमेंटम कहलाता है। इसे ही हम संवेग बोलते हैं। तो यहाँ से एक चीज़ और समझनी है हमें कि संवेग क्या होता है। देखिए, जो कोई अधिक, जब वस्तु अधिक वेग प्राप्त करती है, किसकी वजह से, त्वरण और द्रव्यमान की वजह से, तो वो हमारा संवेग होगा, मोमेंटम होगा। The high velocity that an object receive due to acceleration and mass is defined by the term momentum. तो अब अगर आपसे पूछे मोमेंटम क्या है, तो मोमेंटम कुछ नहीं है कि एक ऑब्जेक्ट के अंदर जब एसिलरेशन आ रहा है, जैसे वो ज़ीरो पे था, वहाँ पर उसकी स्पीड जो है, वेलोसिटी जो है वो बढ़ती चली जा रही है एसिलरेशन की वजह से, और वहाँ पर मास भी मैटर कर रहा है, तो वो मास और एसिलरेशन की वजह से जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है वही क्या है आपका मोमेंटम है, संवेग है। तो संवेग सीधा सा ये है कि change in velocity with respect to time, क्योंकि ये टाइम के साथ भी हो रहा है, यहाँ पर कुछ समय लग रहा है इसको वेलोसिटी प्राप्त करने में, तो उस समय में उसमें जो वेग में परिवर्तन आया किसकी वजह से, उस ऑब्जेक्ट के मास की वजह से, द्रव्यमान की वजह से और उसके एसिलरेशन त्वरण की वजह से, वही क्या होता है आपका संवेग होता है, मोमेंटम होता है। अब देखिए जो मोमेंटम है ना, ये आपकी सदिश राशि होती है, क्योंकि इसमें दोनों होते हैं, इसमें परिमाण भी होगा, मैग्नीट्यूड होगा, इसकी कोई न्यूमेरिक वैल्यू भी होती है, और ये किसी दिशा में होगा।
तो यहाँ पर दिशा, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों होंगे तो ये आपकी सदिश राशि होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है, और जिसका मात्रक होता है केजी मीटर पर सेकंड। तो इसको भी समझ लेते हैं। संवेग जिसको हम मोमेंटम बोलते हैं, जिसको पी से डिनोट करा जाता है, वो हो जाएगा क्या, मैंने बताया वो क्या है, मास इनटू वेलोसिटी, या फिर एसिलरेशन और मास की वजह से जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है वही आपका मोमेंटम है। तो मोमेंटम को रिप्रेजेंट करेंगे, जो एसिलरेशन बढ़ रहा है वो कहीं ना कहीं वेलोसिटी है, वेलोसिटी में चेंज ला रहा है, तो मास इनटू वेलोसिटी जो है ना वही आपका क्या है, मोमेंटम है। याद रखिए द्रव्यमान और वेग का गुणनफल ही क्या है आपका संवेग है। और इसकी ये कैसी राशि है, ये सदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है। क्यों? क्योंकि इसमें, सॉरी, ये सदिश राशि का मतलब होगा यहाँ पर स्केलर नहीं, vector quantity. Vector quantity English में बोलेंगे, यहाँ पर लिखने में मिस्टेक हो गई है। अदिश राशि को स्केलर बोलते हैं, सदिश को क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड भी होती है और डायरेक्शन भी आपकी होती है। देखिए ये जो संवेग आ रहा है ना, ये किसकी वजह से हो रहा है, ये एक्सटर्नल Force की वजह से हो रहा है। सब कुछ किसकी वजह से हो रहा है, एक्सटर्नल Force की वजह से हो रहा है। चूंकि किसी असंतुलित बल, अनबैलेंस्ड Force को प्रयोग से ही क्या हो रहा है, वस्तु के वेग में जो वेलोसिटी है उसमें परिवर्तन होता है। इसलिए कहा जा सकता है कि जो बल है ना, जो Force है, वही मोमेंटम को परिवर्तित करता है, उसमें चेंज लाता है। तो अगर मोमेंटम में जो चेंज हो रहा है ना, जो वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, वो किसकी वजह से हो रहा है, वो Force की वजह से हो जाएगा। और ये जो Force है ना, वो किसके बराबर हो जाएगा, rate of change in velocity with respect to time. यहाँ पर टाइम भी जो है ना वो मैटर करेगा। कैसे, कोई गाड़ी खड़ी है तो मुझे ज़्यादा Force लगाना होगा और टाइम भी मेरा कम है। टाइम के साथ क्या हुआ, जैसे तीन चार व्यक्ति और आ गए, ठीक है, और अब मैं उसको कंटिन्यूस धक्का दिए जा रही हूँ, टाइम से काफ़ी टाइम तक दिए जा रही हूँ, तो जिससे क्या होगा, उसकी वेलोसिटी में चेंज हो गया और एक वक्त ऐसा आएगा टाइम के साथ वहाँ पर मुझे Force कम लगानी होगी। देखिए गाड़ी खड़ी है तो मुझे ज़्यादा Force लगानी पड़नी है, तो टाइम भी वहाँ कम है, लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ता गया ऑब्जेक्ट के अंदर वो Force जाती जा रही है, फिर एक वक्त ऐसा आएगा कि जो ऑब्जेक्ट है ना वो मूव करना शुरू कर देगा, तो टाइम के साथ जो है ना वो Force भी मेरी क्या हो रही है, कम होती चली जा रही है। तो यहाँ पर ये जो डिपेंड कर रहा है ना, याद रखिए जो संवेग है ना वो बल के परिमाण के साथ नहीं बल्कि उसके समय के साथ भी उस पर भी निर्भर करता है। देखिए संवेग में जो यह परिवर्तन हो रहा है, जो वेलोसिटी में चेंज हो रहा है ना, ये बल के परिमाण से नहीं होता बल्कि जितने समय तक उस पर बल लगाया गया है उस पर निर्भर करता है। ये भी डिपेंड करेगा। भले ही ऑब्जेक्ट खड़ा है, मैंने उस पर बल लगाया और थोड़े समय के लिए लगाया, तो क्या वो ऑब्जेक्ट मूव करेगा, उसकी वेलोसिटी में चेंज होगा? नहीं होगा। अब मैं इस ऑब्जेक्ट पर ज़्यादा समय के लिए Force लगा रही हूँ तो ये ऑब्जेक्ट जो है मूव करने लगेगा। तो ये जो टाइम के साथ है ना उस पर डिपेंड कर रहा है आपका क्या, संवेग, मोमेंटम। और जितना ज़्यादा टाइम के लिए किसी ऑब्जेक्ट पर हम Force लगाएँगे तो वो Force जो है ना धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। शुरू में मुझे ज़्यादा Force लगानी पड़ रही है, धीरे धीरे क्या हो रहा है, जब एक वक्त ऐसा आएगा कि Force जो है ना कम लगानी पड़ेगी और ऑब्जेक्ट जो है ना वो अपने आप मूव करने लगेगा, तो समय के साथ Force जो है वो मुझे कम लगानी पड़ रही है। तो ये चीज़ भी हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है। अब देखिए यहीं से क्या हुआ, गति का दूसरा नियम दिया गया जो कहता है क्या कि वस्तु के संवेग में परिवर्तन की जो दर है ना उस पर लगने वाले असंतुलित बल की दिशा में बल के समान अनुपाती होती है। अब देखिए संवेग क्या है, वेलोसिटी में जो चेंज होता है वो किस पर डिपेंड कर रही है, वो आपकी असंतुलित बल पर डिपेंड कर रही है। तो और वो भी उसी के दिशा में, जिस दिशा में संवेग है, जिस दिशा में वेलोसिटी चेंज हो रही है उसी दिशा में वो क्या हो रहा है, Force लग रहा है, तो वो उसके समान अनुपात होती है, उसके बराबर होती है। जितना ज़्यादा Force होगा उतनी ही ज़्यादा वेलोसिटी में परिवर्तन होगा और वो समय के साथ होता है। The rate of change of momentum of a body, अगर जो बॉडी में वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, मोमेंटम में चेंज आ रहा है किसी बॉडी के, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किस पर डायरेक्टली निर्भर करेगा, जितनी Force उस पर अप्लाइड हो रही है और जिसकी वजह से मोमेंटम जो है वो चेंज हो रहा है, वो भी किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन पर उस पर Force लग रही है। तो force is directly proportional to change in momentum upon, जब चेंज हो रहा है तो वो समय के साथ हो रहा होगा, तो चेंज इन टाइम भी यहाँ आ जाएगा और यहीं से फिर यहाँ से एक फॉर्मूला निकल कर आएगा, force is equal to M A mass into acceleration. आइए इसको भी समझते हैं। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है, वो मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइन में और उसकी कुछ इनिशियल वेलोसिटी है, मैंने मान लिया u, उसका प्रारंभिक वेग जो है वो u है। अब क्या हुआ, उसमें एसिलरेशन हुआ जिसकी वजह से समय के साथ क्या होगा, वेलोसिटी में चेंज होगा और मैं एक कांस्टेंट Force है जो उस पर लगाए जा रही हूँ कुछ समय तक के लिए, ठीक है। तो इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी यहाँ पर आ जाएगी, शुरू में ज़ीरो होगी सपोज और बाद में उसने कुछ वेग प्राप्त कर लिया और ये जो वेलोसिटी में चेंज आता है यही आपका मोमेंटम होता है मास और उस एसिलरेशन की वजह से, ठीक है। तो क्या होगा, इनिशियल और फाइनल मोमेंटम ऑब्जेक्ट का क्या हो जाएगा, वो होता है आपका मास इनटू वेलोसिटी। मास शुरू में और वेलोसिटी जितनी रही और बाद में उसका जो मास तो वही रहेगा, हर बार मास थोड़ी चेंज हो जाएगा, द्रव्यमान जो है वस्तु का भार जो है वो थोड़ी चेंज होगा, वो तो एम ही रहा, लेकिन बाद में उसकी जो वेलोसिटी थी जो यू, यू थी शुरू में, बाद में वो वेलोसिटी कितनी हो गई, वी हो गई। तो ठीक है, चेंज इन मोमेंटम यहाँ पर क्या हो जाएगा, P two minus P one, इसका मतलब जो बाद वाली वेलोसिटी है उसको माइनस कर दिया शुरू वाली वेलोसिटी से, एम यहाँ पर कॉमन ले लेंगे और v माइनस यू हो जाएगा, क्योंकि ये rate of change of momentum है, समय के साथ हो रहा है, तो यहाँ पर अपॉन टी भी आ जाएगा। और ये जो आपका v minus U upon T है, इसको ही हम त्वरण बोलते हैं, एसिलरेशन बोलते हैं। तो ये हमारा बराबर हो जाएगा किसके, एसिलरेशन के, और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और जब प्रोपोर्शनल का साइन हटेगा तो इक्वल टू आपका के आ जाएगा, के को हम वन मान लेंगे, तो Force हमारा जो हो जाएगा, Force इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, force is equal to M A हो जाएगा, मास इंटू एसिलरेशन। तो यहाँ से हमने Force पता कर लिया कि कितना Force लगाना पड़ रहा है कि वस्तु जब वेलोसिटी प्राप्त कर रही है तो वो हमें मास पर डिपेंड, मास के हिसाब से हमें Force लगाना पड़ रहा है, और एसिलरेशन के हिसाब से जितना ज़्यादा एसिलरेशन ऑब्जेक्ट में लाना है उतनी ही ज़्यादा Force मुझे वहाँ पर लगानी पड़ेगी, और यही हमारा सेकंड law of motion है। So we can say that the external force acting on an object, जो एक्सटर्नल Force एक ऑब्जेक्ट पर काम कर रही है वो किसके बराबर होगी, is the product of mass द्रव्यमान और एसिलरेशन त्वरण के। Force is equal to mass into acceleration, और ये समय के साथ भी निर्भर करती है। So the second law give us the method to measure the force. अब यहाँ से हम Force पता करते हैं कि किसी ऑब्जेक्ट पर कितनी Force लग रही है, उसकी वैल्यू हम यहाँ से, उसका मैग्नीट्यूड हम यहाँ से निकाल सकते हैं, और वो भी किसकी वजह से होगा, किसकी वजह से हम ऐसा निकालेंगे, वो हम निकालेंगे मास और एसिलरेशन से। मास और एसिलरेशन से हम एक ऑब्जेक्ट का Force बता सकते हैं कि कितनी Force उस पर कार्य कर रही है। अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं सेकेंड law of motion के। देखिए, While catching a ball, a cricket player move his hand backward to reduce the rate of to reduce the rate of change of momentum. Momentum संवेग की दर को कम करने के लिए वहाँ पर क्या करता है, वो अपना हाथ पीछे की ओर खींच लेता है, जिससे क्या होता है वहाँ पर उसे कम बल, जो स्मॉलर Force है उसको एग्जर्ट करना पड़ता है टू स्टॉप अ बॉल। अब देखिए यहाँ पर हुआ क्या, जब वो बॉल को कैच कर रहा था, अगर वो टाइम उसने यहाँ पर क्या करा, टाइम को बढ़ा लिया। टाइम बढ़ाने से क्या हुआ, मोमेंटम की जो चेंज है ना उसमें चेंज आ गया। वेलोसिटी अगर पहले ज़्यादा थी, क्योंकि क्रिकेट से क्रिकेटर के जो क्रिकेट खेल रहा है उसने जब बॉल को मारा तो उसकी बहुत तेज़ वेलोसिटी थी, लेकिन टाइम के साथ क्या होगा, वो वेलोसिटी सीधी सी बात है हमें पता ही है वो कम होती चली जाएगी। तो वहाँ पर वो यही चीज़ तो कर रहा है, टाइम को बढ़ा रहा है और वहाँ पर उसकी वेलोसिटी को कम कर रहा है, और वेलोसिटी कम मतलब Force कम, तो वहाँ पर उसकी Force भी कम हो रही है, तो इसलिए वहाँ पर उसको कम Force लगाना पड़ेगा। याद रखिए Force डायरेक्ट डिपेंड करती है वेलोसिटी पर, वेलोसिटी ज़्यादा तो Force भी ज़्यादा, तो Force यहाँ पर कम होगी अगर वेलोसिटी कम हो जाएगी, और वो किसके साथ होगी, समय के साथ होगी। वो भी मैंने बताया था, समय के साथ क्या होता है, Force हमें कम लगानी पड़ती है, Force जो है वो घटती चली जाती है।
तो वहाँ पर क्या होगा, वही चीज़ हुई। तो समय के साथ क्या हुआ, वहाँ पर उसकी वेलोसिटी जो चेंज इन मोमेंटम है उसमें परिवर्तन हुआ और जिसकी वजह से उसे इतना समय मिल गया और जिसकी वजह से जो Force है ना वो उसको कम लगानी पड़ी। सेम ऐसा ही होता है, एक जो पर्सन है ना, अगर वो सीमेंट के फ्लोर पर गिरता है तो वहाँ उसको ज़्यादा चोट आती है as compare to the heap of sand from the same height. उसी हाइट से अगर वो सीमेंट के पत्थर पर गिरेगा तो वहाँ पर Force ज़्यादा होगा क्योंकि चेंज इन मोमेंटम जो है वो ज़्यादा है और जिसकी वजह से क्या होगा, Force भी ज़्यादा काम कर रही है। लेकिन जब वो सैंड पर गिरेगा, रेत में गिरेगा, तो वहाँ पर जो रेट जो होगा चेंज इन वेलोसिटी का वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से Force भी कम लगेगी और जिसकी वजह से उसे चोट जो है वो कम आएगी। यही हमारा न्यूटन का सेकेंड law of motion है। आगे अब हम देखेंगे न्यूटन का third law of motion, जिसे हम गति का तीसरा नियम बोलते हैं, जो कि काफ़ी सिंपल है। जैसे अगर एक बॉल को अगर मैंने दीवार पर फेंका तो वो टकरा कर वापस आती है, ठीक है। तो जब आपने फेंका तो ठीक है, आपने एक बल लगाया जिसकी वजह से वो दीवार से टकराई, लेकिन दीवार ने भी वहाँ पर क्या करा, एक बल लगाया जिसकी वजह से वो वापस आ गई। तो ये कौन सा बल है, ये रिएक्शन Force है जो दीवार ने लगाई किस पर, उस बॉल पर। अब देखिए, जितनी स्पीड से मैं बॉल को फेंकूंगी, जितना Force मैं ज़्यादा लगाऊंगी, उसके अंदर वेलोसिटी भी ज़्यादा हो जाएगी, तो वो उतनी ही स्पीड से दीवार पर टकराएगी। तो दीवार क्या करेगी, उस बॉल पर भी उतना ही Force लगाएगी और उतनी ही तेज़ स्पीड से वो वापस आएगी। आपने ऐसा देखा भी है, अगर आप दीवार पर धीरे से टकराते हैं तो धीरे से वापस आएंगे, लेकिन आप तेज़ी से भागते हुए आएँ और दीवार से टकराएं तो दीवार भी आपको बहुत दूर जाकर फेंक देगी। तो वहाँ पर एक्शन और रिएक्शन Force चल रहा है जो कि बराबर है। जितना Force आप लगा रहे हैं, दीवार भी बॉल पर उतना ही Force लगा रही है। अगर एक ऑब्जेक्ट पाँच न्यूटन का Force लगा रहा है तो दूसरा ऑब्जेक्ट भी उस ऑब्जेक्ट पर पाँच न्यूटन का Force लगाएगा, और यही हमारा गति का तीसरा नियम होता है, जिसे हम third law of motion बोलते हैं। For every action there is equal and opposite reaction. Her action की इक्वल प्रतिक्रिया होती है। और ये जो Force है ना, एक्शन और रिएक्शन Force जो हैं, ये अलग-अलग होते हैं। अलग-अलग मतलब अलग-अलग ऑब्जेक्ट पर होते हैं। बॉल अपना Force लगाती है और दीवार जो है बॉल पर अपना Force लगाती है। देखिए, हम जब बॉल को दीवार पर फेंकते हैं तो वो वापस आती है। इसमें जब हम बॉल को फेंक रहे हैं तो हमारी वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, संवेग में परिवर्तन हो रहा है, बल वहाँ पर है जिसकी वजह से वो दीवार पर टकरा रहा है। लेकिन बॉल जो है दीवार से टकरा कर वापस आती है तो वहाँ कौन सा बल है, वहाँ पर रिएक्शन Force है, प्रतिक्रिया बल है। ऐसे ही जब हम स्प्रिंग को खींचते हैं ना, तो हम बहुत तेज़ से हमें बल लगाना पड़ रहा है, इसका मतलब स्प्रिंग भी जो है ना पीछे की ओर हमारे विपरीत दिशा में बल लगा रहा है और कोशिश कर रहा है कि आप उसको खींच ना पाएँ। तो वहाँ पर भी उतना ही Force आप, जितना Force आप लगा रहे हैं उतना ही Force स्प्रिंग भी लगा रहा है।
आपको वापस रोकने के लिए। ऐसे ही जब हम स्प्रिंग को खींचते हैं तो उसके लिए हम बल लगाते हैं, तो स्प्रिंग भी हमारे हाथ के विपरीत दिशा में बल लगाता है, exert a force in opposite direction. इसी चीज़ को समझाने के लिए न्यूटन ने बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में बताया क्या, to every action there is equal and opposite reaction. But ये जो एक्शन और रिएक्शन Force है ना, एक्ट ऑन डिफरेंट ऑब्जेक्ट। ऐसा नहीं है बॉल पर ही लग रहा है, बॉल ने दीवार पर लगाया तो बॉल की वजह से दीवार पर लगा और दीवार ने बॉल पर लगाया, तो ये जो Force है ना दोनों अलग-अलग ऑब्जेक्ट पर लग रही है, बॉल पर भी और दीवार पर भी। जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तथा दूसरी वस्तु द्वारा भी पहली वस्तु पर क्या होता है, बल लगाया जाता है, और ये दोनों बल परिमाण में हमेशा समान लेकिन दिशा में विपरीत होंगे। अगर बॉल ने पाँच न्यूटन का बल लगाया दीवार पर तो दीवार भी बॉल पर पाँच न्यूटन का ही बल लगाएगी। तो इनका जो मैग्नीट्यूड है, जो परिमाण है, वो तो हमेशा सेम होता है, लेकिन जो इनकी डायरेक्शन है ना, जो दिशा होती है वो विपरीत होती है, अपोजिट होती है। अगर एक ने बल इस डायरेक्शन में लगाया तो दूसरा बल इस डायरेक्शन में लगाएगा, तो F A is equal to minus F B हो जाता है, दूसरा निगेटिव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनके जो Force है ना वो विपरीत दिशा में है। अब मैं अगर न्यूटन के थर्ड लॉ के एग्जाम्पल की बात करूँ कि कहाँ हमें तृतीय नियम देखने को मिलता है, तो वो रॉकेट में हमें देखने को मिलता है। जब रॉकेट आसमान में ऊपर जाता है ना तो वो पहले नीचे उतना ही Force लगाता है और वही Force क्या होता है, जब नीचे की तरफ लगाता है ना तो उसकी प्रतिक्रिया ऊपर की तरफ आती है और रॉकेट जो है वो ऊपर की तरफ उड़ जाता है। ऐसे ही pulling a cart by the horse, जब कार्ट जो होता है हॉर्स उस पर बंधा हुआ है तो हॉर्स उसको आगे की तरफ खींचने की कोशिश करता है, लेकिन वो जो कार्ट है ना उस हॉर्स को पीछे की तरफ खींचने की कोशिश करता है, तो वहाँ भी हमें थर्ड law of motion देखने को मिलता है। Jumping from a boat on a river side, जब आप जंप करते हैं बोट से तो आपने देखा होगा आप तो आगे की तरफ आते हैं लेकिन जो बोट है ना वो पीछे की तरफ चली जाती है। अब हमें जो यहाँ पर याद रखनी है ना वो बात, उस चीज़ को भी और समझ लेते हैं। सेम ऐसा ही आपका बंदूक में होता है, जब आप बंदूक चलाते हैं ना तो बंदूक से जो गन है ना वो बाहर निकल जाती है, लेकिन उसकी प्रतिक्रिया में जो गन है ना वो भी थोड़ा सा पीछे की ओर जाती है, हिल जाती है। तो वहाँ पर एक्शन और रिएक्शन जो है ना वो Force वहाँ पर काम कर रही हैं, जिनका जो मैग्नीट्यूड है, जो परिमाण है ना वो बिल्कुल सेम होता है, लेकिन याद रखिए जो उनकी डायरेक्शन होगी, जो दिशा होगी वो हमेशा कैसी होती है, अपोजिट होती है। देखिए इसके अलावा हमें एक चीज़ और समझनी होगी कि हमारा एक्शन और रिएक्शन Force तो बराबर है, क्रिया और प्रतिक्रिया बल बराबर है, लेकिन फिर भी ये जो बल है ना वो एक समान परिमाण के त्वरण उत्पन्न नहीं करते। These forces may not produce acceleration of equal magnitude. यहाँ पर जो एसिलरेशन होगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा, और इसलिए जो गोली होती है, जो गन होती है, उसकी जो वेलोसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है और पीछे की तरफ वेलोसिटी कम होती है क्योंकि एसिलरेशन जो है वो वहाँ पर कम होता है और इसलिए बंदूक थोड़ी सी थोड़ी सी देर के लिए ही पीछे को जाती है। तो यहाँ पर जो एसिलरेशन है ना वो अलग अलग है, भले ही चाहे जो उनकी Force है ना वो इक्वल है, और वो ऐसा इसलिए है क्योंकि जो प्रत्येक बल है ना, जो प्रत्येक Force कार्य कर रही है ना, वो अलग अलग द्रव्यमान की वस्तुओं पर कार्य कर रही है। इन दोनों का जो मास है ना, जो इनका भार है वो अलग अलग है। बुलेट का जो मास है वो बहुत कम है, तो जिसकी वजह से क्या होगा, अगर Force ज़्यादा लग रही है तो उसकी वेलोसिटी जो है ना बहुत ज़्यादा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा Force लगाकर क्या होगा, वेलोसिटी ज़्यादा मिल जाएगी। लेकिन बंदूक क्या है, उसका भार ज़्यादा है, मास ज़्यादा है, और उस पर भी अगर वही Force लग रही है तो इसकी जो वेलोसिटी कम होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मास ज़्यादा है। मैं आपसे ये कहूँ, एक भारी ऑब्जेक्ट है और एक हल्का ऑब्जेक्ट है, और मैं 10 न्यूटन का बल लगा रही हूँ दोनों पर, इस पर 10 न्यूटन का बल लगाऊँगी तो ये ज़्यादा दूर तक जाएगी, इसका एसिलरेशन ज़्यादा होगा, इसकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी। लेकिन अगर 10 न्यूटन का बल अगर मैं इस भारी ऑब्जेक्ट पर लगाऊँगी तो ये कम वेलोसिटी होगी, यहाँ पर एसिलरेशन कम होगा। तो ये जो एसिलरेशन में चेंज है, भले ही जाए जो Force है वो 10 न्यूटन की है, भले ही चाहे वो इक्वल है, वो इसलिए ही है एसिलरेशन में डिफरेंस। क्यों? क्योंकि जो इनके मास होते हैं ना वो अलग-अलग होते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी होगी, कंफ्यूज हो सकते हैं तो याद रखना ऐसा क्यों हो रहा है। Force इक्वल है लेकिन इनके मास इक्वल नहीं है, जिसकी वजह से जो एसिलरेशन है ना वो भी डिफरेंट है। तो ये था हमारा न्यूटन का third law of motion. Last में अब हम समझेंगे conservation of momentum, संवेग संरक्षण क्या होता है, और इसको हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। सपोज ये ट्रक है, इसका मास m है और ये कुछ वेलोसिटी से इस डायरेक्शन में चल रहा है किसी सड़क पर। सेम ऐसे ही उसी सड़क में दूसरी दिशा से इधर की तरफ ट्रक की तरफ कुछ वेलोसिटी और इस कार का भी कुछ मास है, ये ट्रक की दिशा की तरफ को आ रही है। अब यहाँ पर हम एक्सटर्नल Force जो बाह्य बल है ना वो शून्य मानेंगे, क्योंकि दोनों पर ही फ्रिक्शन Force कार्य कर रही होगी तो वो तो हट गई। तो यहाँ पर और भी Force जो है ना उनको हम नहीं मानेंगे, तभी जो है वो आपका conservation of momentum जो संवेग संरक्षण है वो कार्य करता है, जिसमें जो संवेग है टकराने से पहले और टकराने के बाद जो है वो बराबर होगा। कैसे? अब देखिए क्या होगा, ये ट्रक जो है ना ये कार से क्या हुआ, टकरा गया। अब देखिए ट्रक का मास ज़्यादा है और इसकी वेलोसिटी चाहे कुछ भी हो, इसका मास बहुत ज़्यादा होने की वजह से ये ज़्यादा Force लगाएगा और ये जो कार है ना टकराने के बाद पीछे की तरफ बहुत तेज़ वेलोसिटी से जाएगी, उस वेलोसिटी को अटेन करने की कोशिश करेगी, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रक है ना उसने टक्कर मारी तो उसने अपनी Force लगाई और ज़्यादा Force लगी तो ये उसी वेलोसिटी को पाएगी जिस वेलोसिटी से क्या चल रहा था, ट्रक चल रहा था। तो ये जो ट्रक वाली वेलोसिटी है ना ये किसमें आ गई आपकी, ये कार में आ गई, क्योंकि इसने Force ज़्यादा लगाई और इसने वही वेलोसिटी प्राप्त कर ली जो ट्रक की थी।
अब कार की वेलोसिटी कम थी तो क्योंकि इसका मास भी कम है, और जब ये ट्रक से टकराई तो इसने यहाँ पर Force कम लगाया, जिससे जो ट्रक है ना वो भी विपरीत दिशा में गया, लेकिन वो बहुत थोड़ा जाता है, थोड़े थोड़ा विपरीत दिशा में जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने वो वेलोसिटी ले ली जो कार के अंदर वेलोसिटी थी, लेकिन अभी भी वेलोसिटी क्या रही, जो इनका वेलोसिटी संवेग में जो परिवर्तन आ रहा है, वेलोसिटी में जो चेंज आ रहा है, वो अभी भी बराबर है। पहले ट्रक का ज़्यादा था, टकराने के बाद अब कार का ज़्यादा हो गया, और कार का टकराने से पहले कम था, अब टकराने के बाद ट्रक का कम हो गया। तो कम ज़्यादा अभी भी वही रहा, अभी भी यहाँ पर Force बराबर ही रही। दस न्यूटन इधर लगाई तो वो Force इधर कार में आ गई, पाँच न्यूटन की Force अगर मैं कार की मान रही हूँ तो वो ट्रक में आ गई, लेकिन Force अभी भी पंद्रह न्यूटन ही रही। ऐसे ही संवेग क्या होगा, कार में भले ही ज़्यादा हो गया टकराने के बाद और जो आपका ट्रक है उसमें कम हो गया, वो अभी भी कंजर्व ही रहा, बराबर ही रहा। और यही आपका संवेग संरक्षण है। टकराने से पहले और टकराने के बाद जो उनका टोटल चेंज होगा संवेग में, वेलोसिटी में, वो बराबर रहता है जब एक्सटर्नल Force कार्य नहीं कर रही होती है। When there is no external force या फिर अनबैलेंस्ड Force मैं कहूँ, वो अगर एक्ट नहीं कर रही होती है हमारे सिस्टम पर, किसी निकाय पर, तो जो लीनियर मोमेंटम है पूरे सिस्टम का वो कंजर्व रहता है, सेम रहता है, बराबर रहता है। दो वस्तुओं के संवेग का योग टकराने से पहले और टकराने के बाद बराबर रहता है, जबकि जब, और ये कब रहता है, जब उन पर कोई असंतुलित बल कार्य नहीं कर रहा होता है। और इससे ही हम कहते हैं कि दो वस्तुओं का जो कुल संवेग होता है, टोटल मोमेंटम होता है, वो टकराने से पहले और टकराने के बाद जो है उसमें कोई चेंज नहीं होता, वो अपरिवर्तनीय रहता है, या फिर हम कहें वो संरक्षित रहता है, वो कंजर्व रहता है। मैंने आपको डायग्राम से समझा भी दिया, लेकिन आप कहेंगे ऐसा हमें देखने को नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि वहाँ पर एक्सटर्नल Force आ जाती है। ये conservation of momentum तभी कार्य करेगा जब कोई बाह्य बल नहीं होगा। अगर बाह्य बल नहीं है तो आपको ये conservation of momentum, संवेग संरक्षण देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर डायग्राम से समझा भी रखा है, बिफोर कोलिजन दो बॉल इस तरह से आ रही हैं, कोलिजन हुआ उसके बाद भी क्या होगा, ये उसी वेग से क्या हो जाएगा, वापस चली जाएंगी। अगर इनकी वेलोसिटी भी सेम है और इनका मास भी सेम है तो सेम उसी वेलोसिटी से ये पीछे की तरफ वापस हो जाएंगी। तो यहाँ पर conservation of momentum कार्य कर रहा है। सेम ऐसे ही ऊपर की तरफ भी कार्य करेगा। देखिए ये एम ए कोई मास है इस बॉल का और इसकी कुछ वेलोसिटी है जो कि काफ़ी ज़्यादा है, किससे, दूसरे जो मास की बॉल है उसका मास सेम है और इसकी वेलोसिटी कम है। अब जब इसकी वेलोसिटी कम है और मास ए की बॉल जो है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, भले ये एक डायरेक्शन में जा रही हैं, तो सीधी सी बात है जब इसकी वेलोसिटी ज़्यादा है और इसकी वेलोसिटी कम है तो ये टकराएंगी। तो सपोज़ यहाँ पर आकर टकरा गई, तो बॉल ए ने तो Force लगाया बॉल बी पर और बॉल बी ने Force लगाया आपका बॉल ए पर। अब देखिए वेलोसिटी में चेंज है, भले ही चाहे इनका मास दोनों का सेम है। अब जिसकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी वो किसकी वजह से है, Force, तो इसका मतलब वहाँ Force भी ज़्यादा है, तो Force ज़्यादा लगेगा किसकी, ए वाली बॉल लगाएगी बी पर ज़्यादा Force और बी वाली बॉल लगाएगी ए पर विपरीत दिशा में अपना Force, जिसकी वजह से क्या होगा, जब ए ने Force लगाया तो ये जो दूसरी बॉल है ना बी, ये बहुत तेज़ी से चलने लगेगी, ये उस स्पीड से चलने लगेगी या फिर ये उस वेग से चलने लगेगी जिस वेग से पहले बॉल ए चल रही थी। और ये जो बॉल बी जिसने ए पर Force लगाया और जिस वेग से ये चल रही थी, Force लगाने के बाद ये जो मास ए है ना, ये जो ये जो गेंद है ये उस वेग से चलने लगेगी जिस वेग से आपकी बॉल बी चल रही थी। तो अब भी क्या हुआ, जो वेलोसिटी में चेंज है वो अभी भी कंजर्व रहा, भले ही चाहे वो एक दूसरे में आ गया लेकिन अभी भी वो उतना ही रहा। पहले अगर कार ए जो है, सॉरी ये जो बॉल ए है अगर वो 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से चल रही थी और ये 5 मीटर की वेलोसिटी से चल रही थी, तो टकराने के बाद ये 5 से चलने लगेगी और ये 10 से चलने लगेगी। अभी भी जो चेंज इन मोमेंटम है वो यहाँ पर कंजर्व ही रहा, सेम ही रहा। तो यही आपका conservation of momentum है। देखिए अब हम conservation of momentum को डेरिवेशन से समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे जो मोमेंटम है, संवेग है, वो संरक्षित रहता है, कंजर्व रहता है। ये तो हमें पता है जब एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पर Force लगाता है तो दूसरा ऑब्जेक्ट भी पहले ऑब्जेक्ट पर इक्वल अमाउंट की Force लगाता है, लेकिन ये Force अपोजिट डायरेक्शन में होती है। तो हम ये कहेंगे जो Force पहले ऑब्जेक्ट ने लगाई एफ ए वो बराबर होगी जो Force दूसरे ऑब्जेक्ट ने लगाई ए पर, लेकिन यहाँ पर माइनस साइन आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में Force लगा रहा है, जिस डायरेक्शन में Force लगाई ए ने उसके अपोजिट डायरेक्शन में Force लगा रहा है इक्वल अमाउंट की, तो यहाँ पर हम माइनस साइन माइनस साइन ले लेंगे। अब देखिए Force का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एसिलरेशन, और एसिलरेशन जो त्वरण होता है वो क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, जो हमारा इनिशियल वेलोसिटी है अपॉन टाइम। तो वही फॉर्मूले हमने यहाँ पर रखे। शुरू में उसका मास जो है, ऑब्जेक्ट का मास तो हमेशा सेम ही रहेगा, तो वो एम वन है, फाइनल वेलोसिटी we one है, और जो इनिशियल शुरू में जो वेलोसिटी वेग रहा होगा वो you one रहा होगा और नीचे टी आ गया। सेम ऐसी इसकी फाइनल वेलोसिटी जो है वो वी टू है और इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी रही होगी वो you to रही होगी। अब यहाँ से टी और टी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कुछ इस तरह की इक्वेशन ये बन जाएगी। उसके बाद एम वन और एम टू को इनके अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे, जिसके बाद कुछ इस तरह की इक्वेशन हो जाएगी। अब ये जो हमारा minus M one U one है इसको तो हम उधर ले जाएंगे, सेम ऐसी जो ये हमारा minus M two V two है इसको हम इधर की तरफ ले आएंगे, जिसके बाद हमारी इक्वेशन कुछ इस तरह की बन जाएगी, जो कि बिल्कुल इस तरह से होगी। और यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि जो फाइनल मोमेंटम है, क्योंकि ये वी वन और वी टू है, दोनों ऑब्जेक्ट की क्या है, फाइनल वेलोसिटी है, तो जो फाइनल मोमेंटम रहा दोनों ऑब्जेक्ट का वो किसके बराबर निकल कर आ गया, Original momentum of two object, जो यहाँ पर इनका इनिशियल मोमेंटम रहा था, ये जो इनिशियल ओरिजिनल मोमेंटम है ये किसके बराबर हो गया, आपका फाइनल मोमेंटम के बराबर हो गया। यहाँ से हमें ये पता चल गया जो मोमेंटम है वो कैसा रहा, कंजर्व रहा, संरक्षित रहा, और यही हमारा conservation of momentum है। मुझे लगता है ये चैप्टर आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक सबको ज़रूर करना है, शेयर करें, प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, और आगे हम इस चैप्टर के न्यूमेरिक देखेंगे। Thank you for watching.